डेफोडिल एजोकेशन एंड वेलफेर सोसाइटी अद्देकसा तस्लीम खान ने लॉकडाउन के पहले से ही लगबग पिछले सो दिनों में पका हुआ खाना और गरीब परिवारों को घर का रासन दे कर गरीबों के मदद कर रही थी आज उन्होंने सो दिन रासन विच्जित करके इसका समापन किया है इस मोके पर HDM शहर जमील खान भी मुझूद थे उन्होंने कहा कि ऐसी परिस्तितियों में गवर्मेंट तो पबलिक की मदद करती है लेकिन समाज से भी लोग ही अपना योगदान देते हैं तो इस समाज में गरीब तबके को लाब मिलता है इस मोके पर तस्लीम खान ने भी अपने खैलातों से आउगत कराया उन्होंने बताया कि अभी तक हम राशन बाट कर गरीबों की मदद कर रहे थे अब हमने स्कूल में पढ़ने वाले गरीब बच्चों की फीज माप करके आपको राहत देने का फैसला किया है गौर तलब है कि तस्नीम ने अपनी बेटी की शादी के लिए जोड़ी हुई रकम भी गरीबों की मदद में लगा दी भौपाल से ताहिर खान की रिपोर्ट जी मैं तस्नीम खान हूँ डेफोडिल्स एजूकेशन और सोशल वेलफेर सुसाइटी की डायरेक्टर हूँ और डेफोडिल्स हायर सेकेटरी स्कूल की फाउंडर और प्रिंसिपल हूँ मैं चोबीस सालों से सोशल वर्क करती आ रही थी लेकिन कभी सोचा नहीं था कि ऐसा भी वक्त देखने को मिलेगा कभी देखा भी नहीं था और ऐसा वक्त कि जिस वक्त बहुत ज्यादा लोगों को खाने पीने के लाले पड़ गए और परिशानी हो गई क्योंकि डेली सब्सक्राइटी की शादी का जो अमाउंट था उसको खर्च करना शुरू किया लेकिन इतनी इतनी जरूरत बढ़ती गई कि बहुत फिर मैंने लोगों से भी मदद ली और लोगों ने मेरी मदद की और हम अभी तक 11,000 फैमिलीज को मदद कर पाए और काफी पका हुआ खान जाके सबी लोगों की तक मदद पहुचाई पुलिस प्रशासन की भी मैं बहुत बहुत शुक्र गुजारू कि आपने कंटेन्मेंट एरियाज में मेरी मदद की सामान भेजने को क्योंकि वहां से लोगों का निकलना और वहां जाना बहुत मुश्किल था तो I am heartiest thankful to everyone those who have supported me थैंक यू सो मच